नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने 10 ऐसे शेयर्स के बारे में डिस्कस करूंगा जिसको यदि आप इस मार्केट के गिरावट में दबोच लेते हैं, खरीद लेते हैं, तो आगे चलकर जो है आपको एक बढ़िया रिटर्न मिलने की संभावना रहती है। तो बने रहिए Jk EduTech के साथ और वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को यदि आपने स्किप कर दिया तो आप बहुत बड़ी गलती करेंगे, क्योंकि इस गिरावट में जिस तरह से आपको पता है कि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है और गिरावट होना लाजिम है और मार्केट में गिरावट जो है आज हुई भी, तो यदि कल भी मार्केट गिरता है तो आप जो है इन 10 शेयर पर नज़र बनाकर रख सकते हैं। तो हमारा जो पहला स्टॉक है दोस्तों, उस स्टॉक का नाम है HDFC bank limited. Banking sector का उस्ताद और बैंकिंग सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी, इंडिया की सबसे बड़ी bank, private bank HDFC bank limited का शेयर चौदह सौ बहत्तर रुपये के भाव पे अभी मिल रहा है। आज तकरीबन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट इसमें देखने को मिली। पिछले एक साल के रिटर्न आप इन्वेस्टमेंट को देखें तो HDFC bank limited ने तकरीबन तीस परसेंट का रिटर्न जो है अपने निवेशकों को बना कर दिया है। हालांकि इस बैंक में अभी ग्रोथ की संभावना काफ़ी बड़ी है, तो आप चाहें तो इसे खरीद सकते हैं। हमारा दूसरे नंबर का जो स्टॉक है दोस्तों, उसका नाम है HDFC life insurance company limited, यानी कि HDFC life insurance insurance sector की एक लीडर कंपनी है और अभी ये छः सौ अठहत्तर रुपये के भाव पे आपको मिल रहा है। आज तकरीबन two point seven four percent की गिरावट आपको इसमें देखने को मिली। वहीं पिछले एक साल, पिछले ऑल टाइम के देखें तो ऑल टाइम में संतानवे परसेंट का रिटर्न दिया है और अभी इस कंपनी को स्टॉक मार्केट में ज़्यादा लिस्ट हुए समय नहीं हुआ है। तो आपको पता है कि इंश्योरेंस सेक्टर में जो है एक बहुत बड़ा बूम आने वाला है। तो यदि आप लॉन्ग टर्म के दृष्टिकोण से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए एक बेस्ट स्टॉक साबित हो सकता है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों, Aarti industry limited, chemical sector का बाप, केमिकल सेक्टर का सबसे बड़ी कंपनी आरती इंडस्ट्री लिमिटेड। अभी आपको ये साढ़े आठ सौ रुपये के करीब में मिल रहा है। आज इसमें zero point four eight percent की गिरावट देखने को मिली। हालांकि जिस तरह से आईटी सेक्टर और केमिकल सेक्टर में बूम मचा हुआ है, तो आरती इंडस्ट्री लिमिटेड के यदि आप रिटर्न को देखें तो ऑल टाइम का देखें तो तकरीबन पचहत्तर हज़ार तीन सौ उनहत्तर परसेंट के करीब में इसने जो है अपने निवेशकों को रिटर्न बना कर दिया है, जो कि काफ़ी एक शानदार और एक शेयर जो है दोस्तों multibagger share है, आप इसे मिस मत कीजिएगा। अगला जो स्टॉक है दोस्तों एफएमसीजी सेक्टर से आईटीसी लिमिटेड। आईटीसी लिमिटेड दो सौ आठ रुपये के भाव पे अभी आपको मिल रहा है, लेकिन आईटीसी लिमिटेड सबके बस की बात नहीं है, क्योंकि कई लोग मुझे कमेंट में बोले थे कि सर आईटीसी लिमिटेड को क्या हो गया, बढ़ नहीं रहा है। आईटीसी लिमिटेड कभी भी किस्मत पलट सकता है।
पिछले एक साल के रिटर्न आप इन्वेस्टमेंट को देखें तो इस साल जो है 7.94 परसेंट का रिटर्न दिया है, यानी एक साल में जो है इसने तकरीबन 8 परसेंट का रिटर्न दिया है। तो अभी ये कंपनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुई है, भागी नहीं है, अभी इसमें चांसेस ज़्यादा हैं। अगली जो कंपनी है दोस्तों उसका नाम है H D F C asset management company limited, यानी कि H D F C A M C. आपको पता होगा कि जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं तो उनका काम जो है H D F C A M C जो है एक म्यूचुअल फंड्स की सब्सिडरी है, जो कि H D F C bank की ही एक कंपनी है। तो इसमें चाहे तो आप निवेश कर सकते हैं। और इस कंपनी को भी अभी Stock market में लिस्ट हुए ज़्यादा दिन नहीं हुआ, मुश्किल से दो तीन साल हुआ है। पिछले एक साल के रिटर्न आप इन्वेस्टमेंट को देखें तो इक्कीस दशमलव उनचास परसेंट का रिटर्न दिया है। अभी इसमें स्कोप की संभावनाएं काफ़ी बची हुई है, तो जब जब आपको डीप मिले आप इसमें एक्युमुलेट कर सकते हैं। अगला जो स्टॉक है दोस्तों इंटरटेनमेंट सेक्टर का, जिसका नाम है दोस्तों PVR cinema limited. PVR cinema limited अभी आपको तेरह सौ उनचास रुपये के भाव पे मिल रहा है। आज इसमें डेढ़ परसेंट की गिरावट देखने को मिली, लेकिन पीवीआर सिनेमा अगर आप देखें इंटरटेनमेंट के सेक्टर में तो सबसे बड़ी कंपनी पीवीआर सिनेमा है। लेकिन पिछले एक साल के इसके ग्राफ को देखें तो काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को मिल रहा है। इसका मेन कारण यही है दोस्तों, क्योंकि पीवीआर सिनेमा कोविड की वजह से काफ़ी बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। क्योंकि आप देखिए कि मार्च में कोविड आया था, फिर इसका शेयर हज़ार रुपये के नीचे चला गया था, फिर दूसरी जब लहर आई तो भी इस इससे जो है काफ़ी प्रभावित हुआ पीवीआर सिनेमा लिमिटेड। अगला जो स्टॉक है हमारा दोस्तों वो है फुटवियर से रिलेटेड, यानी चप्पल बनाने वाली कंपनी रिलैक्सो फुटवियर लिमिटेड का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। रिलैक्सो फुटवियर फुटवियर सेक्टर का एक लीडिंग कंपनी है। अभी आपको ग्यारह सौ साठ रुपये के प्राइस पे मिल रहा है। अभी इसमें स्कोप की संभावना है बहुत ज़्यादा है। पिछले एक सालों में रिलैक्सो ने अपने निवेशकों को 86.41% का रिटर्न दिया है, जो कि काफ़ी शानदार रिटर्न माना जाएगा रिलैक्सो फुटवियर लिमिटेड का। तो रिलैक्सो फुटवियर एक अच्छी कंपनी है, multibagger stock है, आप चाहें तो इसमें निवेश कर सकते हैं। अगली जो कंपनी है दोस्तों गोल्ड फाइनेंस की कंपनी है Muthoot finance limited. Muthoot finance limited एक एनबीएफसी कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है। अभी आपको ये पंद्रह सौ इकतालीस रुपये के भाव पे मिल रहा है। आपको बता दें कि ये एक multibagger stock है और मेरा फेवरेट स्टॉक है, क्योंकि इसमें जो है दो चीज़ें हैं, बैंकिंग का भी काम होता है और गोल्ड लोन भी प्रोवाइड करती है। तो जो गोल्ड लोन होता है दोस्तों वो फिक्स लोन एसेट की कैटेगरी में आता है। तो इस कंपनी का मैनेजमेंट अच्छा है, आप चाहें तो इसको जो है एक्युमुलेट कर सकते हैं। पिछले एक सालों में इसने जो है पच्चीस दशमलव अड़तीस परसेंट का रिटर्न अपने निवेशकों को बना कर दिया है। अगला जो स्टॉक है दोस्तों बजाज ग्रुप का है, जिसका नाम है दोस्तों Bajaj auto limited. Bajaj auto limited अभी आपको अड़तीस सौ पचासी रुपये के भाव पे मिल रहा है और ये निफ्टी फिफ्टी का एक दिग्गज स्टॉक है, डेप्थ फ्री कंपनी है। आप इसमें चाहें तो अच्छा खासा निवेश कर सकते हैं। ये भी मेरे पोर्टफोलियो में है। चूंकि ये निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है, अब पिछले एक सालों में इसके रिटर्न को देखें तो मात्र जो है तीस परसेंट का रिटर्न दिया है पिछले एक सालों में।
अगले स्टॉक के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर कीजिएगा। अगला जो स्टॉक है दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, हमारा आखिरी और दसवां स्टॉक दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। मुकेश भाई अंबानी की कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज को कौन नहीं जानता होगा। इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी, इंडिया की सबसे बड़ी लार्जेस्ट कंपनी दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज। रिलायंस इंडस्ट्रीज एक कंपनी नहीं है, अपने आप में एक पूरा बाजार है, क्योंकि ये रिटेल सेक्टर में भी है, ऑटो सेक्टर में भी है, ऑयल एंड गैस में भी है, पावर में भी है और उसके अलावा टेलीकम्युनिकेशन के सेक्टर में भी ये अच्छी तरीके से काम कर रही है। अभी रिलायंस का जियो मार्ट जो है मार्केट में आने वाला है, तो आप इसे फ्यूचर के लिए खरीद सकते हैं। पिछले एक सालों में देखें तो मात्र 10% का रिटर्न दिया है, यानी इस कंपनी में ग्रोथ की संभावनाएं अपार है और रिलायंस एक ऐसा स्टॉक है जो मार्केट में कभी भी धमाल मचा सकता है। तो यदि आप इसको इग्नोर करेंगे तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है आपसे मिस होने की संभावना है। तो इन 10 स्टॉक्स में कौन सा स्टॉक्स आपका फेवरेट स्टॉक है और आपके पोर्टफोलियो में इनमें से कौन से स्टॉक में आपने निवेश किया है, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। देखिए मार्केट में जब गिरावट होती है तो लोग अफरा तफरी मच जाता है, लोग बेचने पे लगते हैं, घबरा जाते हैं कि यार पोर्टफोलियो खाली करो। लेकिन यही मौका होता है कि जब मार्केट में गिरावट हो तो अच्छे शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करने का। जब भी मार्केट गिरे आप अच्छे शेयर्स में निवेश कीजिए, आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा दोस्तों। यदि आप खराब शेयर में, पेनी स्टॉक्स में निवेश करेंगे एक रुपये दो रुपये वाले शेयर में, तो उस होगा डबल, लेकिन पैसा पूरा लॉस होने की चांसेज हैं। तो यदि आप रिस्क फ्री चाहते हैं, रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो ये 10 स्टॉक अपने आप में एक दमदार स्टॉक है, आप चाहें तो इसमें निवेश कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करके हमें मोटिवेट कीजिए। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि Jk EduTech की तरफ से जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए और इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।